चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का world affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के current affair डेली बेसिस पे। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organisation special day, MCQ day, news of the day and PYQs। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें। देखिए इस वीडियो का पीडीएफ सिर्फ और सिर्फ इस टेलीग्राम चैनल पे आता है और पीडीएफ से आप रिवाइज कर सकते हैं, तो इसे यूटिलाइज करिए, इसे ज्वाइन करिए। बाकी सिक्स ए एम पर ये वीडियो डेली मिलती है, दस मिनट का सेशन है, रेगुलर देखिए, ज़्यादा बेनिफिट होगा। चलिए आज के दिन की शुरुआत करते हैं। गवर्नमेंट ने हाल फिलहाल में जो अग्निपथ स्कीम लाई थी उसमें जो अपर एज है उसको एक्सटेंड किया है। वो कितना एक्सटेंड किया है, तो आंसर इस क्वेश्चन का तेईस वर्ष कर दिया है अभी से, ठीक है। लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि ये जो एज वेवियर है ये सिर्फ और सिर्फ वन टाइम है, प्रपोज किया गया है कि सिर्फ साइकिल ऑफ बीस बाईस जो है उसके लिए डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा ये अनाउंसमेंट किया गया है, ठीक है। और उसके अलावा पहले एज जो थी इक्कीस बताई गई थी और अब इसको जो है तेईस कर दिया गया। अग्निपथ स्कीम के बारे में आप सभी जानते हैं, जिसमें चार साल के लिए आपको जो है सर्विसेज जो है आर्म फोर्सेस में दी जा सकती हैं। ये डिज़ाइन किया गया यूथफुल प्रोफाइल के लिए कि जो इंडियन आर्मी है उसमें यूथफुल प्रोफाइल जाए। डायरेक्टर जनरल जो हैं and of federation of Indian chamber and commerce Arun Chawla ji जो हैं, इनके द्वारा इसके अनाउंसमेंट स्कीम के ऊपर डिटेल्स दी गई हैं, जिसमें ये बताया गया कि इसी साल में फोर्टी सिक्स थाउजेंड यूथ जो है रिक्रूट किए जाएंगे। लेकिन एक मिसकंसेप्शन आ रहा है कि अग्नि वेवियर स्कीम में जो भी आएंगे उनका फ्यूचर सिक्योर होगा कि नहीं होगा। इनसिक्योर का ज़्यादा जो है सुनने को मिल रहा है, लेकिन ध्यान रखिएगा कि सरकार के द्वारा कुछ फाइनेंशियल पैकेज दिए जाएंगे, कुछ बैंक लोन स्कीम लाई जाएंगी उनके लिए, तो सो that कि जो फ्यूचर है सिक्योर ही रहे। गवर्नमेंट ने हाल फिलहाल में अप्रूव किया है एडिशनल सेंट्रल असिस्टेंस कितने करोड़ का राजस्थान नागालैंड के लिए, तो आंसर इस क्वेश्चन का वन थाउजेंड फोर थ्री करोड़ का जो है ये सेंट्रल असिस्टेंस है। तो ये अभी हाई लेवल मीटिंग हुई थी जिसकी चेयरमैनशिप जो है अमित शाह जी के द्वारा की गई और उसमें एक एडिशनल सेंट्रल असिस्टेंस दिया गया नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फंड की तरफ से, कहाँ राजस्थान और नागालैंड को, क्योंकि राजस्थान और नागालैंड जैसी स्टेट्स में ड्रोट आ जाता है, ड्रोट प्रोन एरिया है, तो स्टेट डिजास्टर रिस्पॉन्स टीम को ये फंड रिलीज़ कर दिया जाएगा। और जो है अकॉर्डिंग टू अगर होम मिनिस्टर देखा होम मिनिस्ट्री देखा जाए तो सेंट्रल असिस्टेंस जो है इतना अमाउंट रहने वाला है दोनों स्टेट्स के लिए, जिसमें जो एक हज़ार है वो राजस्थान के एक हज़ार करोड़ तक का राजस्थान का है और थर्टी नाइन करोड़ तक का नागालैंड का है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको इसमें मिल सकता है। बाकी उससे पहले भी बहुत सारी फाइनेंशियल असिस्टेंस जो है ड्रोट प्रोन एरियाज में जो है दी गई है सेंटर के द्वारा। Let's see the next question. कितने बीचेस हैं जिनको कंट्री जो है क्लीन अप करने वाला है आज़ादी के अमृत महोत्सव में? तो आज़ादी का अमृत महोत्सव का आंसर सेवेंटी फाइव ही होता है, क्योंकि हम seventy five year of independence मनाने वाले हैं, तो इसलिए इसका भी आंसर सेवेंटी फाइव है। सेवेंटी फाइव सी बीचेस जो है इनको क्लीन किया जाएगा। यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट जो independent charge science and technology का है, आ, हमारे भारत के डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी, इनके द्वारा एक मीटिंग में इसे रिव्यू किया गया कि international coastal clean up day से पहले जो कि सत्रह सितंबर को होने वाला है, ठीक है, उससे पहले इन सब चीज़ों को इन्हें क्लीन किया जाए तो इम्पोर्टेंट है, क्वेश्चन आपको मिल सकता है। ये मीटिंग अभी ministry of science earth science जो है हेडक्वार्टर, ठीक है, पृथ्वी भवन यहाँ पे हुआ था और ये कोइंसाइड करने वाला है बेसिकली 75 ईयर ऑफ इंडिपेंडेंस, आज़ादी के अमृत महोत्सव से, ठीक है। तो ये स्टार्ट कर दिया जाएगा अभी, है ना, और थर्ड जुलाई से जो है अराउंड ये स्टार्ट किया जाएगा। 75 डेज़ का टारगेट रखा जाएगा इसमें भी। स्वच्छ सागर सुरक्षित सागर, ये इसका जो है टैगलाइन मैसेज है जो कि दिया जाने वाला है इसी मुहिम के through. Let's see the next question. कौन से यूनियन मिनिस्टर हैं जिन्होंने इनोग्रेट किया है इंडस्ट्रियल डीकार्बनाइजेशन समिट 2022 दिल्ली में? तो ये नितिन गडकरी जी के द्वारा किया गया है। Union minister of road and transport highway Nitin Gadkari ji, जिनके द्वारा ये कहा गया कि इकोलॉजी, एनवायरनमेंट और डेवलपमेंट तीनों को ना मैनेज करना पड़ेगा, इक्विलिब्रियम ज़रूरी है। इसके ऊपर जो है इंडस्ट्रियल डीकार्बनाइजेशन समिट 2022 IDS 2022 किया गया है, इसमें कार्बन न्यूट्रलिटी हमें 2070 तक चाहिए और उसी के लिए जो है वर्क किया जाएगा। देखिए पावर शॉर्टेज तो है, पावर शॉर्टेज को कम करने, ओवरकम करने के लिए अल्टरनेटिव फ्यूल को ही यूज़ कर सकते हैं ना, डेफिनेटली अल्टरनेटिव फ्यूल ही जो है आ, काम आएगा। तो ग्रीन हाइड्रोजन जो है इसको प्रायोरिटी माना गया, बायोटेक्नोलॉजी को यूज़ किया करके जो है green hydrogen, bioethanol, bio LNG, bio CNG, इन सबको यूज़ किया जाएगा, सो that कि हम जो हमारा पॉल्यूशन है वो जो है डिक्रीज़ हो, कार्बन प्रोडक्शन जो है ये थोड़ा सा डिक्रीज़ होना चाहिए। Let's see the next question. India और जापान ने फाइनेंस डायलॉग जो है होल्ड किया न्यू दिल्ली में, तो ये इसमें आंसर खैर क्वेश्चन के साथ ही आ गया, जापान इसका आंसर है। डिटेल जानते हैं। देखिए ये एक इम्पोर्टेंट है, जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है इसमें कि जो डॉक्टर जो मसातो कांदो हैं वाइस मिनिस्टर हैं फाइनेंस से इंटरनेशनल अफेयर्स के जापान के, और मिस्टर अजय सेठी जो हैं secretary department of economic affairs हैं, उनके बीच में इंडिया और जापान का फाइनेंस डायलॉग हुआ है। तो ये इंडिया और जापान के ग्रोइंग रिलेशनशिप हैं, इसी का ही हिस्सा है, क्योंकि इससे पहले जो मीटिंग होती थी थोड़े से लो लेवल पे होती थी, ठीक है। अब जो मीटिंग हुई है इस बार जो है थोड़ा सा हाई लेवल गया है कि, कि लेवल जो है वाइस मिनिस्टर या सेक्रेटरी लेवल कर दिया गया है। तो ये एक इम्पोर्टेंट इनिशिएटिव है जिसमें जो है छोटी जितनी भी चीज़ें हैं, जैसे एग्जांपल देखा जाए कि बैंकिंग से संबंधित और चीज़ों से संबंधित जो है डिस्कशन किया गया। अरे second round of foreign office consultation India और कौन से देश के बीच में हुआ? तो तंजानिया और इंडिया के बीच में हुआ, ठीक है। तो ये second round of foreign office consultation meeting है इंडिया तंजानिया के बीच में दिल्ली में हुआ था। ये लोकेशन पता होना चाहिए। Discussion political, economic, trade, investment, defence, culture, people to people tie, इन सब पे किया गया। डेफिनेटली अगर देखा जाए तो भारत का जो मल्टी एंड रीजनल इशू है, जैसे एग्जांपल के तौर पे ईस्ट अफ्रीका कम्युनिटी से हमारे जो रिलेशन है, अफ्रीकन डेवलपमेंट कॉरपोरेशन से हमारे रिलेशन है, अफ्रीकन कॉन्टिनेंटल जो है, इन सब पे डिस्कशन किया गया है, बायलैटरल कॉरपोरेशन किया गया है। और देखिए अभी अगर देखा जाए इंडिया और तंजानिया का जो अगर जो पूरा ट्रेड है वो फोर पॉइंट फाइव बिलियन के आसपास का है, ठीक है, जो अभी तक का ट्रेड है इसको और इंक्रीज करने की कोशिश। फोर्टी सेवन्थ मीटिंग हुई जीएसटी काउंसिल की श्रीनगर में, कब से, मतलब ये होने वाली है, ये कब से कब तक होगी, तो 28 जून से लेके 29 जून के बीच में होगी। ये श्रीनगर में दूसरी मीटिंग होने वाली है जीएसटी की, इससे पहले एक मीटिंग हो चुकी है, सेकंड टाइम ये जीएसटी काउंसिल का मीटिंग जो है श्रीनगर में हो रहा है, 28 जून और 29 जून के बीच में होगा। फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी के द्वारा इस जीएसटी काउंसिल को चेयर किया जाएगा। डेफिनेटली बहुत सारी चीज़ों पर डिस्कस होने वाला है, ठीक है। सेवन मेंबर पैनल जो है जिसमें स्टेट के मिनिस्टर्स भी होने वाले हैं, ठीक है। तो ये सब सजेस्ट करा हुआ। देखो अभी एक जो है पैनल बनाया गया जो कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर जो है बसवराज बोम्मई, इनके देखरेख में बनाया गया और इनकी कुछ सजेशन है जो कि इसमें दी जाएंगी। लास्ट जो जीएसटी काउंसिल हुआ था, ये मीटिंग जो हुआ था वो नवंबर बीस इक्कीस में हुआ था। तो अभी ये फोर्टीन जो है इसके बाद जो मीटिंग है ये होने वाली है। Let's see the forty seven meeting जो है अब होने वाली है। Let's see the next question. तीन दिन का इंटरनेशनल लिटरेरी फेस्टिवल उन्मेष जो है ये कहाँ पे, कौन सी स्टेट में ये फेस्टिवल होता है? तो ये हिमाचल प्रदेश में हो रहा है। तो एक क्वेश्चन आपको स्टैटिक का भी मिल सकता है कि उन्मेष जो फेस्टिवल है कहाँ का है। तो तीन दिन का ये फेस्टिवल है उन्मेष, जो कि ठीक है गैती थिएटर जो कि हिमाचल प्रदेश है वहाँ पे इसे किया जा रहा है। बहुत बड़ा ऑर्गेनाइज किया जाता है इसे, one of the biggest international literary festival ये माना जाता है हमारी कंट्री का, जिसमें over four to five writers, poet, translator, critics जो है बहुत सारी पर्सनैलिटी पंद्रह कंट्रीज से साठ लैंग्वेज में जो रिप्रेजेंट करते हैं वो इसमें पार्टिसिपेट करने वाली है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको मिल सकता है, है ना। ऐसे फंक्शन जो है ऑर्गेनाइज जो किए जा रहे हैं यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा किए जाए, साहित्य अकेडमी जो है इसमें सपोर्ट करने वाली, हिमाचल प्रदेश के डिपार्टमेंट को, कल्चरल डिपार्टमेंट को आज़ादी का अमृत महोत्सव जो है उसमें भी इसे जो है काउंट किया जाएगा, ठीक है। फॉर्मली इस फेस्टिवल को इनोग्रेट किया गया अर्जुन राम मेघवाल जो कि यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं कल्चर के लिए। तो ये भी क्वेश्चन आपको मिल सकता है। एक हज़ार से ज़्यादा किताबों को जो है उसमें दर्शाया गया है। Let's see the next question. FIFA ने अनाउंस कर दिया है कि भाई जो आ, कितनी सिटीज़ हैं बीस छब्बीस में जो world cup USA Canada Mexico में होना उसमें कितनी सिटीज़ में होगा। तो सोलह सिटीज़ इसमें काउंट की गई हैं। फीफा नॉर्थ अमेरिका है बेसिकली यूएसए, मैक्सिको और कनाडा की बात करें तो सोलह सिटी में ये होने वाला है बीस छब्बीस का वर्ल्ड कप फीफा। इसमें ग्यारह यूएसए में लोकेशन है, तीन लोकेशन मैक्सिको है, दो लोकेशन कनाडा है। तो एक बड़ा इवेंट होने वाला है। 48 टीम इसमें पार्टिसिपेट करने वाली है, तीन नेशन ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। पहली बार कोई टूर्नामेंट तीन नेशन के द्वारा ऑर्गेनाइज किया जा रहा है फुटबॉल का, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपको मिल सकता है। ये लोकेशंस हैं, आप लोकेशन याद करने की जरूरत नहीं है, आपको बस ये फैक्ट याद करने की जरूरत है। फ्रांस, जर्मनी और इटली जो है इन्होंने इधर के लीडर्स ने यूक्रेन में विजिट किया है।
देखिए डेफिनेटली यूरोपियन यूनियन के ये जो देश हैं ये यूक्रेन की मदद कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं, और ये भी सपोर्ट करेंगे सर 27 मेंबर ग्रुप में जो है पार्टिसिपेट कर पाए। डेफिनेटली इससे पहले बहुत सारा क्रिटिसाइज़ किया गया कि इन देशों ने, जर्मनी हो गया, इटली हो गया, फ्रांस हो गया, इन्होंने बहुत हद बहुत ज़्यादा मदद नहीं करी यूक्रेन की, वेपनरी भी इनफ नहीं दिए गए, ऐसा यूक्रेन का कहना है, ठीक है। और लेकिन अब जो है ये एक जेस्चर है जिसमें ये दर्शा रहे हैं कि हम आपकी मदद करने वाले हैं, बस इतना ही है इसमें। इजिप्ट और कौन सी कंट्री हैं जो कि गैस सप्लाई को बूस्ट करना चाहते हैं यूरोप के साथ यूक्रेन वॉर के बाद, तो आंसर है इजिप्ट और इसराइल, ठीक है। जो यूरोपियन यूनियन को गैस सप्लाई की कमी है वो इजिप्ट और इसराइल पूरा करने वाले हैं। तो ये डील फाइनल हुई है। लिक्विफाइड नेचुरल गैस जो है इसकी सेल यूरोपियन यूनियन को की जाएगी, किसके द्वारा? इजिप्ट और इसराइल के द्वारा, क्योंकि रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से जो है ये क्राइसिस आ चुके हैं। तो ये एक कह सकते हैं कि स्ट्रेट अवे डील ही साइन की गई है, ठीक है। तो ये डील साइन की गई है जिसमें जो है इजिप्ट और इसराइल जो है यूरोप जो है यूरोपियन यूनियन उनको बेनिफिट देने वाले हैं। चलिए क्विक पॉइंट देखिए, हाल फिलहाल में एक डाटा आया एसआरसी डाटा, जिसमें इंडिया की इंडियंस की एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी बताइए 69.7 ईयर, ये कम है लाइफ एक्सपेक्टेंसी। हाल फिलहाल में कौन सी कंट्री ने एक्सपोर्ट और री एक्सपोर्ट इंडियन वीट का बैन किया है? UAE. Vice chief lieutenant general B S Raju जो हैं इन्होंने हाल फिलहाल में अग्निवीर जो स्कीम मैंने अभी आपको बताया उसमें ये अनाउंसमेंट की है कि 50% ऑफ आर्मी जो हमारी 2032 तक अग्निवीर के तहत ही जो है होगी रिक्रूट। देखिए ये सवाल कल का है, सिख गुरु गोविंद सिंह जी जो लास्ट गुरु थे, टेंथ गुरु थे, इनका बर्थ प्लेस क्या था। ये इसमें थोड़ा सा क्वेश्चन मैंने शायद गलत डाल दिया है, कल की क्लास का क्वेश्चन जो है दूसरा था शायद आर्गन का, स्किप करते हैं कोई दिक्कत नहीं है, जिसका जिसने आर्गन बताया है वो करेक्ट आंसर है। कल की क्लास का क्वेश्चन आप देख लीजिएगा। देखिए आज का सवाल देखिए कमेंट बॉक्स में बताइएगा, फेमस इसमें से कौन जो है फेमस स्नूकर प्लेयर हैं, तो आंसर इस क्वेश्चन का आप कमेंट बॉक्स पे बताइए। और बाकी आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए, ठीक है, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके आप इसकी पीडीएफ ले सकते हैं। Aman sir wifistudy ज्वाइन कर लेना, पीडीएफ ज़रूर लीजिएगा इससे। रिपोर्ट एंड विन का ऑप्शन यूटिलाइज करिए। अनाउंसमेंट एक 26 जून को आपका स्कॉलरशिप टेस्ट है, इसको आप जीतें, ठीक है, अच्छा अटैम्प्ट करें। और टेस्टोथॉन यूटिलाइज करिए ssc रेलवे के। नए बैचेस आ रहे हैं, लाइव अमन कोड से आप डिस्काउंट ले सकते हैं, जितने भी एग्जाम हैं सभी में डिस्काउंट ले सकते हैं लाइव अमन कोड यूज़ करके, जिससे आपकी फ़ीस कम होगी। आप लाइव अमन कोड से फ़ीस कम कर सकते हैं। बाकी आप सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.